हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों अब हम एनालिसिस करेंगे bank nifty के बारे में। यहाँ पे आपको 15 मिनट का टाइम फ्रेम दिखाई दे रहा है। आज मार्केट में आपको भयानक गिरावट देखने को मिली, कल भी ये आपको गिरावट देखने को मिल सकती है, लेकिन कंडीशन क्या रहेगी अगर मार्केट आज के ट्वेंटी फर्स्ट के डे लो का ब्रेकडाउन दे दे, तभी ये आपको भयानक गिरावट मार्केट में फिर से देखने को मिल सकती है। लेकिन इस बीच ध्यान क्या रखना है उन चीजों को समझ लो। पहली चीज, न्यूज पे फोकस बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि आपको तरह-तरह की न्यूज आएगी कि कोविड के कारण हो रहा है, चाइना में केसेस आ गए या इंडिया में केसेस आ गए, या इस तरह की कोई भी न्यूज हो, आपको न्यूज बेस्ड ट्रेडिंग नहीं करनी है। इस बात को ध्यान में रखना, क्योंकि जिन्होंने कोरोना का फेज देखा है, कोविड का फेज देखा है, उसमें क्या होता था, मार्केट अचानक से गिरता था, लोअर सर्किट लग जाता था, बीच में क्लोज हो जाता था, फिर अचानक से लगभग हजारों पॉइंट की रिकवरी आ रही है या 500 पॉइंट की रिकवरी आ रही है, 200 पॉइंट की रिकवरी आ रही है। आज ही आप देख सकते हैं, इन कैंडल्स में देख सकते हैं कितने कितने पॉइंट्स की रिकवरी आ गई। मैं भी आपको यहीं पे दिखा देता हूं, सारी चीजें मैं आपको यहीं पे समझा देता हूं। यहां पे अगर आप देखेंगे, इसी कैंडल को देखोगे तो ये 43,000 का एक काफी इंटरेस्टिंग लेवल है। इसका डिस्कशन भी किया था। आज लॉजिक वाली वीडियो का इंतजार करना, क्योंकि लॉजिक वाली वीडियो में हम काफी कुछ डिस्कशन करने वाले हैं, काफी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। अगर मुझे टाइम लगा मैं आपको प्रोवाइड जरूर करूंगा लॉजिक वाली वीडियो, जो कि हम आज, आज आपको रोज प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पे देखो ये कहां तक गिर गई, लगभग आपको 600 प्लस पॉइंट एक ही कैंडल में, और फिर रिकवरी आप जो देखेंगे लगभग 200 प्लस पॉइंट की रिकवरी। तो इसलिए इतने में ही जो छोटे ट्रेडर होते हैं या बड़े भी ट्रेडर हो, उन्हें लॉसेस दिख जाते हैं, क्योंकि मान लो अगर आप 10 लोट के साथ ट्रेडिंग कर रहे हो, 100 पॉइंट भी चले गए तो आपके अकाउंट में काफी लॉसेस दिखने लग जाएंगे। और यहाँ पे आपको 600 पॉइंट अचानक से ही फॉल आ रहा है, अचानक से ही आपको रिकवरी आ रही है। तो न्यूज बेस्ड ट्रेडिंग करने की गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। दूसरी चीज, ऐसे स्थिति में लोग क्या करते हैं, दूर का पी बाई कर लिया जो काफी सस्ता है कि मार्केट गिरते गिरते वहां तक पहुंचेगा और हमारा पैसा कई गुना हो जाएगा, या दूर का सी बाई कर लिया कि मार्केट में रिकवरी आएगी और हमारा प्रॉफिट हो जाएगा, या फिर दोनों बाई कर लिए, पी भी बाई कर लिया, सी भी बाई कर लिया कि भाई किस भी तरफ मार्केट जाओ हमारा प्रॉफिट हो जाएगा, एक जीरो हो जाएगा। इस तरह का कुछ भी नहीं प्लान करना है। अगर आप इस तरह की प्लानिंग को सोच रहे हैं, कुछ भी नहीं करना है। ये मैंने आपको शुरू में ही चेतावनी दे दी।
बस हम लेवल के अकॉर्डिंग ट्रेड करेंगे, प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग ट्रेड करेंगे, मार्केट में क्या सिनेरियो बन रहा है उस चीज को ध्यान रखते हुए ट्रेड करेंगे। जैसे आज बहुत सारे लॉजिक है, जब मार्केट ऊपर गया नेगेटिव सिनेरियो था, लेकिन हमें लग रहा था कि बाइंग बिल्कुल भी नहीं करनी है, भले ही मार्केट गैप अप खुला हो, क्योंकि ओवरऑल नेगेटिव सिनेरियो बना हुआ था मार्केट में। तो पहली पॉसिबिलिटी थी कि मार्केट गैप को फिल करने आएगा, तो यहीं तक हमारे लिए टारगेट हो सकता था। इसका ब्रेकडाउन मिलता है तो मार्केट इन लेवल्स तक आएगा, इनका ब्रेकडाउन मिलता है तो मार्केट इन लेवल्स तक आएगा, इनका ब्रेकडाउन मिलता है तो हमारे नीचे की प्लानिंग थी। मैं लॉजिक वाली वीडियो में सारी एक्सप्लेन करूंगा। तो फिलहाल कल के लिए हमारी क्या स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए उस चीज पे फोकस करो। अब क्या हो सकता है इन चीजों को समझो, लेकिन इन्हें समझाने से पहले मैं आपको वन डे के टाइम फ्रेम पे लेके चलता हूं। वन डे के टाइम फ्रेम पे हमें क्या सिनेरियो नजर आ रहा है। अगर ये गिरावट बरकरार रही, ध्यान से समझना, जो आज के लो का ब्रेकडाउन दे दिया तभी हम सेलिंग की प्लानिंग करेंगे। ध्यान से समझना, अगर आज के डे लो का ब्रेकडाउन मिला तभी हम सेलिंग की प्लानिंग नहीं करेंगे। मार्केट खुलते ही सेलिंग की तरफ गलती से भी नहीं जाना है, क्योंकि कैंडल काफी बड़ी बनी है, ये आपको दिखाने की कोशिश कर रही है। भले ही कल सेलिंग आ जाओ, लेकिन अचानक से रिकवरी भी आ सकती है। ऐसे फेजेस भी हमने देखे हैं, जैसे कि आप यहां पे देखो, यहां पे आपको मार्केट नेगेटिव बना हुआ था और गैप डाउन भी ओपनिंग आपको देखने को मिली, लेकिन रिकवरी देखो कितनी फास्ट आई है। तो इसलिए न्यूज बेस्ड ट्रेडिंग हमें गलती से भी नहीं करनी है। और एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूं, आप इस वाले एग्जांपल को देखो, मार्केट कहां था, गैप डाउन ओपनिंग हुई है, देखो रिकवरी कितनी तेजी से आई है। अब इसका मतलब यह भी नहीं है कि कल ही आप बाइंग पोजीशन बना के बैठ जाइए और आपको रिकवरी देखने को मिल जाएगी। नहीं, हम प्लानिंग करेंगे कि भाई कहां से ऊपर हमें बाइंग करना है, कहां से नीचे हमें सेलिंग करना है। अब ध्यान से कुछ लेवल को समझो। मैं वन डे के टाइम फ्रेम पे आपको इसलिए लेके आया हूं, मैं इसे थोड़ा सा जूम करता हूं, यहां पे काफी कुछ समझने लायक चीजें हैं, इन्हें समझो। <clears throat> अगर मार्केट में एक नेगेटिव मोमेंटम बना तो अगर आप इस जोन पे देखेंगे, इसके अगर लो का ब्रेकडाउन मिलता है तो हम क्या चलेंगे उस सिचुएशन पे 42,000 वाला जो जोन है, ये वाला जो जोन है, ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का कारण बन सकता है। अगर गैप डाउन ओपनिंग भी इसमें हो जाती है आपको, तब भी आपको तुरंत सेलिंग पोजीशन प्लान नहीं करनी है। आपको देखना है कि इस लेवल पे मार्केट किस तरीके से रिएक्ट कर रहा है, क्योंकि आप यहां पे देखेंगे, यहां पे रेजिस्टेंस हमें देखने को मिला था, यहां पे रेजिस्टेंस देखने को मिला था, और जब इसका ब्रेकआउट मिला था तो यहां पे हमें सपोर्ट भी देखने को मिला था। तो 42,000 वाला जो जोन रहेगा ये हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। ये मार्केट को ऊपर की तरफ भी पुश कर सकता है, लेकिन अगर इसका ब्रेकडाउन मिल गया तो मजा ही आ जाएगा, आपको बेहतरीन सेलिंग अपॉर्चुनिटीज मार्केट में देखने को मिलेगी। इवन सीधे सीधे आप देखेंगे अगर बड़े टाइम फ्रेम पे जाएंगे तो 41,000 600 तक के भी लेवल आपको देखने को मिल सकते हैं। कंडीशन मैंने आपको क्या बताई, फिर से मैं रिपीट करता हूं, आज के डे लो का ब्रेकडाउन होना चाहिए, तब आपको 42,000 देखने को मिलेगा। अगर इसका भी ब्रेकडाउन होता है तो 41,600 की पॉसिबिलिटी है। समझ में आ गया सिनेरियो। अब चीजें भी इतनी आसान नहीं है। दरअसल आप देखेंगे यहां पे हमारा एक जोन क्रिएट हो रहा था, इस जोन का भी आपके साथ डिस्कशन किया गया था और मार्केट ने इस जोन से बाहर निकल गया है एक ही कैंडल में। अगर मार्केट वापस आता है तो ये वाला जो निचले वाला जो हमारे लिए पहले सपोर्ट था, जैसे ही सपोर्ट का ब्रेकडाउन मिलता है तो वो रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता है। तो ये लेवल आपके लिए रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा। अगर इसका ब्रेकआउट मिलता है तो अगला ये वाला जोन आपके लिए रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता हुआ दिखाई देगा। अब यहाँ पे एक थ्योरी और होती है, एक कंफ्यूजन और मैं क्लियर करता हूं। काफी लोगों का क्या होता है, मुझे कमेंट भी आते हैं, रिप्लाई भी आते हैं, और कमेंट भी आते हैं, मतलब Facebook पे, Instagram पे, इनबॉक्स में काफी कमेंट आते हैं। क्वेश्चन क्या होता है ज्यादातर जो पूछा जाता है कि सर अगर बड़ी कैंडल बन गई, डजेंट मैटर ये ग्रीन है या रेड है, वो क्या कहते हैं कि मार्केट आता है इसके 50% तक आता है। मान लो ये कैंडल रेड है, जैसे ये रेड दिखाई दे रही है कि इसके 50% तक आएगा, या फिर अगर ग्रीन होती तो उसके 50% तक वापस आएगा। इस थ्योरी पे बिल्कुल भी मत चलना, ठीक है, ऐसा कुछ फिक्स नहीं होता है मार्केट में, ठीक है। तो ये चीजें मैंने यहाँ पे इसलिए डाली क्योंकि ये बहुत ज्यादा कमेंट आता है कि हम तो इस बेस पे ट्रेडिंग करते हैं कि मार्केट जब बढ़ता है उसके 50% तक वापस आता है, या फिर जब गिरता है उसके 50% तक वापस आता है। इस तरीके से प्लान मत करना। वो एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट होता है, वो एक अलग चीज होती है, उसकी प्लानिंग अलग चीज होती है, वो कैंडल बेस पे नहीं होती है। क्लियर है ना? उसे हम ड्रॉ करते हैं, मैं आपको अलग से सेपरेट वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा, वो एक अलग चीज है, उस पे मत जाना। और उसके भी अलग-अलग रूल होते हैं, क्योंकि आप आधी अधूरी नॉलेज रखते हैं और उसी के अकॉर्डिंग ट्रेड करोगे तो लॉसेस का सामना करना पड़ेगा। फिलहाल हम कल के लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस का डिस्कशन करते हैं। अगर आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है या फिर फ्लैट ओपन होकर मार्केट आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है, दोनों ही सिचुएशन पे जो रेजिस्टेंस बन रहा है 43,000 पे बन रहा है, जो कि हमारे लिए पहले एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल बन रहा था और आज भी मार्केट ने यहीं पे टाइम स्पेंड किया है और यहीं से आपको रिजेक्शन भी देखने को मिला है। ये चीजें आपको यहाँ पे दिखाई दी। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिल रहा है तो 43,200 पे हमारे लिए अगला रेजिस्टेंस रहेगा। क्लियर है? दूसरा, अगर यहाँ पे डिस्कशन करें, अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिलती है या फिर फ्लैट ओपन होकर मार्केट आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है, दोनों ही सिनेरियो में जो हमें सपोर्ट नजर आ रहा है 42,400 पे नजर आ रहा है।
यहीं पे इसी जोन में आज का डे लो भी है। और मैंने क्या कहा, अगर डे लो का ब्रेकडाउन मिल गया तो आपको मार्केट में बेहतरीन सेलिंग अपॉर्चुनिटीज देखने को मिल सकती है या भयानक तूफान की भी मार्केट में शुरुआत हो सकती है, तो आपको प्रिपेयर रहना है। तो अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिलता है, जो हमें सपोर्ट अगला नजर आ रहा है 42,000 पे आपको यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पे आपको सपोर्ट देखने को मिल रहा है। यहाँ तक चीजें क्लियर है, प्लानिंग क्लियर है जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, कोई भी कंफ्यूजन नहीं है ना। आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको समझाता हूँ नो ट्रेडिंग जोन, कहाँ पे हमें ट्रेडिंग नहीं करनी है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे आपको दो रेड लाइन दिखाई दे रही है 42,756 और यहाँ पे 42,550। जब तक मार्केट आपको इस जोन में रहेगा आपको मार्केट में कोई भी पोजीशन नहीं बनानी है। अगर आपको मिलता है इसका ब्रेकआउट प्राइस ऊपर सस्टेन करता है तो आपको मिल सकती है बाइंग अपॉर्चुनिटीज। एक बात और मैं आपको यहाँ पे कहना चाहता हूँ, बाइंग को आपको अवॉइड करना है जब तक कि आपके पास प्रॉपर लॉजिक ना हो। बिना लॉजिक के बाइंग गलती से भी मत करना ऐसे मार्केट में। और अगर आप बाइंग पोजीशन बना भी रहे हो तो स्टॉप लॉस को आपको प्रॉपर जगह लगाना है और स्ट्रिक्टली लगाना है। ये नहीं कि आपका लॉस होने शुरू हो गया तो स्टॉप लॉस को थोड़ा सा पीछे ले गए फिर और पीछे ले गए, मतलब इस तरीके से प्लान नहीं करना है। क्योंकि गिरते मार्केट में बाइंग अगर की जाती है तो प्रॉपर लॉजिक के साथ की जाती है। बिना लॉजिक के जो बाइंग करेगा वो लॉस में जाएगा। क्लियर है? वहीं पे अगर मिलता है आपको इसका ब्रेकडाउन 42,550, अगर इसका ब्रेकडाउन मिला, प्राइस नीचे सस्टेन किया तो आपको मिल सकती है सेलिंग अपॉर्चुनिटीज। अब पिवट पॉइंट इस बारे में क्या बता रहा है, पिवट पॉइंट की भी एक बार राय जान लेते हैं हम। अगर bank nifty में आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला, उस सिचुएशन पे जो हमें पहला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 42,775 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है, जो दूसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है 42,957 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिलता है, जो आपको तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है 43,246 पे आपको दिखाई दे रहा है। वहीं बात करें bank nifty में, अगर आपको देखने को मिला एक नेगेटिव मोमेंटम, उस सिचुएशन पे जो पहला सपोर्ट नजर आ रहा है 42,405 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिलता है, जो आपको दूसरा सपोर्ट नजर आ रहा है, दूसरा सपोर्ट बताने से पहले मैं आपको बता दूं, आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। क्लियर है? अब यहाँ पे हमें जो दूसरा सपोर्ट नजर आ रहा है 42,194 पे, अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिलता है, जो आपको तीसरा सपोर्ट दिखाई दे रहा है 42,019 पे आपको दिखाई दे रहा है। दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके मुझे बताइएगा और लॉजिक वाली वीडियो का इंतजार कीजिएगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सके। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.